राशिफल के अनुसार आज यानी शनिवार का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आइए जानते हैं ग्रहों के चाल के मुताबिक आपकी किस्मत के सितारे क्या कहते हैं। आइए जानते हैं मेष से लेकर मीन राशि वालों का राशिफल। मेष राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। आपको कोई पेट संबंधित समस्या हो सकती है जिसे लेकर आप परेशान रहेंगे। आप अपनी दिनचर्या में योग और व्यायाम को अपनाएं। परिवार में किसी सदस्य की ओर से आपको कोई निराशाजनक सूचना सुनने को मिल सकती है। आप किसी को धन उधार ना दें। संतान आपसे किसी चीज की फरमाइश कर सकती है जिसे आप पूरी अवश्य करेंगे। वृषभ राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए किसी नए काम की शुरुआत करने के लिए अच्छा रहेगा। आप व्यवसाय में यदि कोई बड़ा जोखिम उठाएंगे तो उससे आपको कोई नुकसान हो सकता है। आपको किसी वाद विवाद में पड़ने से बचना होगा। जीवन साथी के लिए आप कोई सरप्राइज गिफ्ट लेकर आ सकते हैं। आप कहीं घूमने फिरने की प्लानिंग कर सकते हैं। आप अपने मित्रों के साथ किसी पार्टी को करने की योजना भी बना सकते हैं और आपके आसपास कई नई समस्याएं आ सकती हैं। मिथुन राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए कुछ उलझने लेकर आएगा। आपको काम अधिक रहने के कारण समझ नहीं आएगा कि किसे करूं और किसे नहीं, जिस कारण आपको चिंता भी बनी रहेगी। आप यदि राजनीति में कार्यरत हैं तो किसी बड़े नेता से मिल सकते हैं। आप किसी धार्मिक आयोजन में सम्मिलित हो सकते हैं। कर्क राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए मान सम्मान में वृद्धि लेकर आने वाला है। आपको आय के नए नए स्रोत प्राप्त होंगे और आप अपनी आय को बढ़ाएंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति को भी मजबूती मिलेगी। यदि आप किसी यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको वाहन सावधानी से चलाना होगा। सिंह राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए शुभ रहने वाला है। नौकरी में कार्यरत लोगों को किसी नए पद की प्राप्ति हो सकती है। आपके व्यवसाय में आपको अच्छे लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। आप अपनी कार्यकुशलता से लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। आपको किसी काम में उसके नीति नियमों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। कन्या राशि वालों की बात करें तो आज का दिन नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। आपको व्यवसाय में अपने भाइयों से कोई आर्थिक मदद मिल सकती है जो आपके बिजनेस में चार चांद लगाएगी। आपके घर किसी अतिथि का आगमन हो सकता है। आप किसी सरकारी योजना का पूरा लाभ उठाएंगे। जीवन साथी के लिए आप कोई उपहार लेकर आ सकते हैं। छोटे बच्चे आज आपके साथ कुछ मौज मस्ती करते नजर आएंगे। तुला राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए तनावग्रस्त रहने वाला है। आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर रहने के कारण अपने खर्चों को लेकर किसी परिजन से धन उधार लेना पड़ सकता है। परिवार में किसी लड़ाई झगड़े के कारण आप परेशान रहेंगे। व्यवसाय में चल रही समस्याएं आपके भाइयों की मदद से दूर होंगी।
आप कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना लें, नहीं तो उसमें आपसे कोई गड़बड़ी हो सकती है। वृश्चिक राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए अपने आलस्य को त्याग कर आगे बढ़ने के लिए रहेगा और आपको अत्यधिक काम रहने के कारण भागदौड़ लगी रहेगी। कुछ मौसमी समस्याएं भी आपको हो सकती हैं। राजनीति में कार्यरत लोगों को किसी विशेष पद की प्राप्ति हो सकती है और आपको किसी सम्मान से नवाजा जा सकता है। धनु राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के लिहाज से कमजोर रहने वाला है। आप किसी नए काम की यदि शुरुआत करना चाहते हैं तो वो आपके लिए अच्छी रहेगी। आपको किसी संपत्ति संबंधित विवाद में अपनी आंख कान खुले रखने होंगे। आपके कुछ विरोधी आपके खिलाफ कोई षड्यंत्र रच सकते हैं और आपका कोई काम बनते बनते रह सकता है। मकर राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। आपको किसी विदेश में रह रहे परिजन से कोई निराशाजनक सूचना सुनने को मिल सकती है। आप किसी नए वाहन को अपने घर लेकर आ सकते हैं और परिवार में यदि कुछ मतभेद चल रहा है तो आपको उन्हें दूर करने की कोशिश करनी पड़ सकती है। कुंभ राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए सोच समझकर कामों को पूरा करने के लिए रहेगा। आपके परिवार में किसी शुभ मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। व्यापार में आपको कोई बड़ा काम सौंपा जा सकता है। आपको किसी विशेष व्यक्ति से मिलने का मौका मिलेगा। मीन राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए बिजनेस के लिहाज से उतार चढ़ाव भरा रहेगा। आपको कुछ समस्याएं आ सकती हैं, इसलिए आप किसी नए काम की शुरुआत ना करें, नहीं तो उसमें आपको कुछ अवरोध आने के कारण आपको नुकसान होने की भी संभावना है। यदि आपको कोई शारीरिक कष्ट लंबे समय से घेरे हुए है तो उसमें आप डॉक्टरी परामर्श अवश्य लें। ऐसे ही अपना रोज का राशिफल जानने के लिए देखते रहें समय डिजिटल। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।